अगर आपको किसी भी किस्म की आवाज निकालनी हो, जीप का इस्तमाल किये बिना, तो आप कौन-कौन सी आवाजें निकाल सकते हैं? मैं चाहता हूँ कि आप कोशिश करें और देखें. हाँ, आप निश्चित रूप से आ का उच्चारंड कर सकते हैं. हो सकता है, हाँ, हो सकता है, और क्या? मान लेजिए, आपके पास जीब नहीं होती, तो आप कौन सी आवाजें निकाल सकते थें? आप आ कर सकते हैं, आप उ कर सकते हैं, आप उ कर सकते हैं, किसी दूसरी आवाज की कोशिश कीजिए, कोई इंसान जो बोल नहीं सकता, एक गुंग अव्यक्ति, जो बोल नहीं सकता, वो किस तरह की आवाजें निकालता है? क्योंकि इन तीन आवाजों को निकालने के लिए, जीब के जरूरत नहीं पड़ती. अगर आप अपनी जीब निकाल दें, तो आप सिर्फ तीन आवाजें निकाल पाते हैं. आप जीब का इस्टमाल करके, जीब को अपने मूँ में अलग-अलग जगा रखकर, आप इन तीन ध्वनियों को मिलाकर, अलग-अलग तरह की आवाजें निकाल रहे हैं. अगर आप कलर टेलिविजन के बारे में कुछ जानते हैं, तो आपको पता होगा कि उसमें सिर्फ तीन मौलिक रंग होते हैं. इन तीन रंगों के इस्टिमाल से ही, आपको ट्यूब पर हर संभव रंग दिखाई देता है. इसी तरह सिर्फ तीन बुन्यादी ध्वनिया होती हैं. इन ही तीन ध्वनियों का इस्टिमाल करके, आप इन तमाम ध्वनियों को पैदा कर रहे हैं. आपकी जी इन तीन आवाजों को कई जटल तरीकों से मिलाने में आपकी मदद कर रही है. अब इन तीन ध्वनियों, आ, उ और म को मौलिक ध्वनिया, ब्रहमान्डी ध्वनिया या Universal Sounds कहा गया है. क्योंकि ये तीन ध्वनिया ही आपके द्वारा बूली जाने वाली बाकी सभी ध्वनियों का आधार हैं. अगर आप इन तीन ध्वनियों का एक साथ उचारण करते हैं, तो आपको क्या मिलेगा? यह ओ नहीं है? तो यह तीन ध्वनिया ही बुनियादी हैं, जो आपके द्वारा निकाली जाने वाली दूसरी हर आवाज का आधार है. तो आउम को युनिवर्सल साउंड या स्षिष्टी की मौलिक ध्वनी की तरह जाना जाता है. अगर यह सच है, तो कैसे कोई खास धर्म ही इसे अपने ब्रैंड के तौर पर इस्तिमाल कर रहा है? और कहीं भी और इसके बारे में ग्यान नहीं है. यह सच नहीं है. जहां कहीं भी एक आत्म ग्यानी महात्मा मौजूद हैं, वहां आउम की ध्वनी होगी ही. उदाहरण के लिए, क्रिश्ट्यानिटी या इसाई धर्म का जन्म जरुसलम में हुआ, जहां उस समय की भाषा अर्माइक थी. अर्माइक भाषा में कुछ खास तरह का असर है, जिसमें म की ध्वनी ज्यादा मौजूद है. तो इसाई धर्म में, आज वो हर चीज के अंत में, वो चाहे कोई भी प्रार्थना करें, उसके अंत में, वो हमेशा आमेन कहते हैं. अगर आप वैटिकन में आमिन कहने के तरीके पर गौर करें, तो वो हमेशा कहते हैं, आप एन निकाल लें, और फिर आमिन कहें. अगर आप इसे समझना चाहते हैं, तो ऐसा ही एक असर आप तमिल भाषा में देख सकते हैं. अब मिसाल के लिए राम को ही ले लीजिए. आप जानते ही हैं कि उनका जन्म आयोध्या में हुआ था, वो नीचे दक्षन की ओर आए. जब वो दक्षन की ओर आए, जब राम ने आंदर प्रदेश और करनाटक में प्रवेश किया, तो लोगों ने उन्हें रामा कहा. फिर जब उन्होंने तमिल नाडू की सीमा पार की, तो लोग उन्हें रामन कहने लगे. अगर क्रिष्ण तमिल नाडू आते हैं, तो आप क्या करेंगे? क्रिष्णन, अगर अर्जुन तमिल नाडू आते हैं, तो आप क्या करते हैं? अर्जुनन, अगर भीम तमिल नाडू आते हैं, तो आप क्या करते हैं? भीमन, जो भी तमिल नाडू की सीमा के अंदर आता है, उसे अनिफाइड कर दिया जाता है इस अन का प्रभाव तमिल भाशा में अर्माईक के मुकाबले ज्यादा है आमेन आप एन निकाल दें तो ये सिर्फ आउम रह जाएगा आज ए आमेन अमेरिका पहुँच गया और बन गया है अमेन ये संस्कृति और भाशा से आये डिस्टॉर्शन्स है इसलाम भी उसी इलाके में पैदा हुआ उसी संस्कृति और भाशा के प्रभाव में वो कहते हैं अमीन इसमें से एन निकाल दीजिए और अमीन बोलिए ये तो वही ध्वनी है क्योंकि जहां कहीं भी इनसान खुद अपनी प्रकृति से मौन हुआ है स्कूल टीचर वाला मौन नहीं कानों में यरपलग लगाने वाला मौन नहीं अगर आप खुद बखुद अपनी प्रकृति से मौन हो जाते हैं तो आपके शरीर में आउम की ध्वनी गूंजने लगती है क्योंकि आपके भौतिक अस्तित्व की बुनियादी ध्वनी आउम है जब आउम की ध्वनी गूंजती है तो ये नाभी के ठीक नीचे से शुरू होकर आपकी नाक के सिरे पर खत्म होती है ये गूंज बस अपने आप होगी तो जहां कहीं भी एक इनसान अपने आप सचमुझ शान्त होकर अपने भीतर परम शान्ती के साथ पैठा वो हमेशा आउम ध्वनी के प्रती जागरुख हुआ है जब उसने इस ध्वनी को आगे हस्तांतरित किया तो समय के साथ भाशा और संस्कृती के असर से ये विकृत हो गई यहां तक कि भारत में भी आउम बन गया है ओम ये ओम नहीं है आप अपना मूँ खोलिये और आ कहिए फिर धीर से अपना मूँ बन कीजिये ये उ बन जाता है और फिर इसे बन कीजिये ये उम बन जाता है आम ध्वनी में अंगिनत फाइदे छेपे हुए है आज भी अगर हमारे पास कोई मानसिक तोर पर परिशान इंसान आता है तो उसे सबसे पहले आम का जाप करने को कहा जाता है पहले आप कुछ हपतों तक इसे करते हैं आप शांत और स्थिर हो जाते हैं फिर हम दूसरे पहलूओं पर जाते हैं मैं आपको ऐसे सैकडों लोग दिखा सकता हूँ जिनके लिए मेडिकल विज्ञान के आधार पर यह माना जाता था कि उन्हें जिन्दगी भर मनो रोक से जुड़ी दवाएं खानी पड़ेंगी लेकिन वो लोग दवाओं से पूरी तरह से छुटकारा पा सके सिर्फ आम का जाप करके अगर आप बहुत ज़्यादा डर विक्रित सपनों, खराप सपनों, नाइट मैस, अस्थिर दिमाग और अस्थिर शरीर से परिशान है अगर आपके शरीर की सामान्य प्रकृती कमजोर है और आप अक्सर बिमार पढ़ते रहते खास कर बच्चे, अगर उनमें अटेंशन डिसॉर्डर्ज हैं तो रोजाना कुछ मिंटो के लिए आम का जाप करने से आपको जबरदस्थ फर्क महसूस होगा अगर आपको ऐसी समस्याएं हैं कि आप जीवन में कोई भी काम एक संकल्प के साथ नहीं कर पाते हैं तो रोज कुछ देर के लिए आम का जाप करना आपके लिए सचमुच रूपांतरन लाने वाला होगा दो हफ्तों में ही आप अपने काम करने के तरीके में जबरदस्थ फर्क महसूस कर सकते हैं क्योंकि यह आपके भौतिक अस्थित्व की बुनियादी ध्वनी है क्योंकि अस्थित्वा Grill submarine में लेकान झाप